ओम श्री रामदूताय नमः। यहाँ पर आज panchmukhi hanuman ji का मैसेज आपके लिए है गाइस। यहाँ पे आपके लिए हनुमान जी का मैसेज है कि टाइम टू लेट गो, यानी जो आपकी विषम समय है, विषम परिस्थितियाँ हैं, उसको लेट गो करो, उसके बारे में बहुत ज़्यादा मत सोचो, उस पचड़े में तुम मत फंसो, क्योंकि जो टाइम है इंसान का अच्छा भी आता है और बुरा भी आता है। तो आपको हनुमान जी बोल रहे हैं कि इस समय माना कि तुम्हारा जो समय चल रहा है बहुत ही विपरीत चल रहा है, बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह चल रहा है, तो इस समय को जाने दो, लेट गो कर दो, छोड़ दो, अपना साहस, अपना हिम्मत बरकरार रखो, अपने अंदर स्ट्रेंथ बनाए रखो, करेज बनाए रखो और इस विपरीत समय को जाने दो, तुम्हारा अच्छा समय ज़रूर से ज़रूर आएगा। लर्न फ्रॉम द पास्ट, यानी आपसे हनुमान जी बोलना चाह रहे हैं कि पास्ट से, बीते हुए समय से, बीते हुए कल से आप बहुत कुछ सीख सकते हैं और वो सीख कैसा होगा, बहुत ही ज़्यादा आपको अनुभवी बनाएगा, बहुत ही ज़्यादा आपको इंटेलिजेंट बनाएगा, क्योंकि इंसान पास्ट की बातों से सीख कर ही एक अनुभवी और इंटेलिजेंट पर्सन बनता है और जो गलतियां वो पास्ट में करता है वो फ्यूचर में कभी नहीं करता है गाइस। और पास्ट की चीज़ों को जानकर, सुनकर उसकी आंखें खुलती हैं कि ये जगत कैसा है, ये इंसान कैसे हैं, ये लोगों का व्यवहार कैसा है, ये सब चीज़ें जो हैं इंसान सीख जाता है और फ्यूचर जो है अपना बहुत कुछ सीख कर अपना फ्यूचर सिक्योर कर लेता है गाइस। यहाँ पर ये बहुत ही सटीक और सही बात है। तो आप पास्ट की बातों से सीख कर बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और अनुभवी पर्सन बनकर निकलते हैं। टर्न नॉलेज इनटू विजडम, मैंने बोला ना कि आप अगर ज्ञान की तरफ मुड़ने वाले हैं, यानी आप पास्ट की बातों को छोड़कर, पास्ट के से सीख कर आप इतने विजडम वाले, इतने जानकारियों को हासिल करके इतने बुद्धिमान, इतने इंटेलिजेंट पर्सन बनने वाले हैं गाइस कि आपकी हर तरफ तारीफ होगी कि आप कितने ज्ञानी पुरुष हैं या महिला हैं, कि आपके अंदर कितने ज्ञान भरे हैं, कितने विजडम भरे हैं और आप बहुत तरह तरह की जानकारियाँ हासिल करेंगे। हनुमान जी ये बोल रहे हैं। और आपका जो विजडम है, ज्ञान जो है, वो स्पिरिचुअल भी होगा और साथ ही साथ भौतिक भी होगा और साथ ही साथ आत्मिक भी होगा। यानी तीन तरह के ज्ञान के कारण आप बहुत ज़्यादा विजडम वाले पर्सन होंगे।